हेलो एवरीवन, आपका अपना दोस्त हमेशा की तरह आपका स्वागत करता है आपके अपने यूट्यूब चैनल BCA Pathshala पर। आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे साइमल्टेनियस Linear Equations के सॉल्यूशन को निकालना डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट मेथड की मदद से। अब ये डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट मेथड क्या होते हैं, कितने टाइप के होते हैं और इनडायरेक्ट एंड डायरेक्ट मेथड में क्या यूज़ है और साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशन क्या होती है, पहले ये समझ लेते हैं। देन उसके बाद आज हम इस lecture में जो है डायरेक्ट मेथड से फिर शुरुआत करेंगे। इसके आपके तीन lecture रहेंगे, ओके, और इन तीन lecture में आपका जो है फोर्थ यूनिट कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पे हम शुरुआत करते हैं सबसे पहले कि लीनियर इक्वेशन होती क्या है, यानी कि साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशन होती क्या है, ये समझ लेते हैं, ओके, है ना। सपोज अब ये जो इक्वेशन होंगी ना हमारी, ये आपकी अननोन इक्वेशंस होती हैं, जैसे a one x b one y plus c one z equal to, यहाँ पे कोई भी आप वैल्यू मान लीजिए डी वन, ओके। देन इसी प्रकार आपका a two z equal to d three, right. तो ये क्या है, आपकी तीन मैंने इक्वेशन ले रखी है एक साथ, यानी कि साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशन है। ये लीनियर इक्वेशन कैसी होती हैं, जिनके ऊपर कोई भी पावर नहीं होती, के बार वन पावर है ओनली, इसके पावर भी वन पावर, इसकी पावर भी वन है, ठीक है। तो ये क्या है, लीनियर इक्वेशन ही तो है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन तो होगी नहीं क्योंकि टू नहीं लगा है पावर पे। तो ये होती है हमारी साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशन। इसी का हमको क्या निकालना होता है, सॉल्यूशन निकालना होता है, राइट, सॉल्यूशन निकालना होता है। अब ये मेथड क्या होते हैं, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट मेथड की मदद से हम क्या निकालते हैं, इसका सॉल्यूशन निकालते हैं। सॉल्यूशन निकालने का मतलब क्या है, यहाँ पे x y and z की हम यहाँ पे वैल्यू पता करते हैं, ठीक है। अब ये डायरेक्ट और इनडायरेक्ट मेथड कौन कौन सी होती है ये और समझ लेते हैं। मेथड, ओके, तो ये होते हैं आपके डायरेक्ट मेथड। अब इसमें ही आपका इनडायरेक्ट मेथड आता है एक, तो इनडायरेक्ट मेथड मैं यहाँ पे लिख देता हूँ।
ओके, तो ये हमारे मेथड होते हैं ज़्यादातर पांच। लेकिन हमारे BCA एग्ज़ाम के अकॉर्डिंग देखा जाए तो यहाँ पे ज़्यादातर जितने भी क्वेश्चन पेपर आते हैं हमारे, उनमें तीन ही मेथड में से कोई ना कोई एक क्वेश्चन हमारा फंसता ही है या दो भी क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। तो उसमें से हमारा इम्पोर्टेंट है Gauss elimination and Gauss Jordan, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एंड एक आपका जैकोबिक, ये भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। ये आपका ये तीन मेथड आते हैं, यानी कि हम ये दो मेथड अभी छोड़ देंगे, केवल हम तीन मेथड के ऊपर फोकस करेंगे। लेकिन आज की वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, केवल एलिमिनेशन मेथड, ठीक है, इसको पढ़ेंगे। फिर नेक्स्ट वीडियो में जॉर्डन, देन उसके बाद सीडल मेथड। लेकिन उससे पहले मैं शुरुआत करूँ एलिमिनेशन मेथड की, आपको बता देना चाहता हूँ इनडायरेक्ट मेथड और डायरेक्ट मेथड का डिफरेंस क्या है। देखिए, अगर आप डायरेक्ट मेथड से आप सॉल्यूशन निकालते हो लीनियर इक्वेशंस का, तो वो एग्जैक्ट सॉल्यूशन देता है वहाँ पे, जबकि इनडायरेक्ट मेथड से अगर आप निकालोगे तो वो आपकी अप्रॉक्सीमेट वैल्यू देगा, यानी कि समथिंग कुछ वैल्यू आएगी, राइट। तो वहाँ पे एग्जैक्ट नहीं होगा। तो यहाँ पे Gauss Elimination Method का एडवांटेज है। अब आपको मैं बता दूं, जैसे सपोज आपके पास ये इक्वेशन है, तो इस इक्वेशन को एलिमिनेशन मेथड से हम सॉल्व आउट जब करते हैं तो वहाँ पे हम वर्किंग प्रोसीजर देखते हैं। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, आपको वर्किंग प्रोसीजर ना बताते हुए साथ में क्वेश्चन भी सॉल्व आउट करूँगा। मेरा कहने का मतलब है, जब हम यहाँ पे क्वेश्चन को सॉल्व आउट करेंगे, उस क्वेश्चन के साथ में ही हम यहाँ का वर्किंग प्रोसीजर देख लेंगे। लेकिन एलिमिनेशन मेथड आपका दो तरीके से यूज़ होता है। पहला इसमें तरीका होता है मैट्रिक्स की तरह, मैट्रिक्स फॉर्म में, मैट्रिक्स का यूज़ करते हुए, और सेकंड मैं बोलता हूँ इसे प्रोसीजर, प्रोसीजर, ठीक है। तो इसमें से अगर आप ये कहें कि इसमें से सबसे ज़्यादा इजी कौन सा है समझने में, या फिर एग्जाम में हमारा ज़्यादा टाइम ना कंज्यूम हो, तो मैं कहूँगा अपने अकॉर्डिंग कि ये वाला इम्पोर्टेंट है प्रोसीजर, ठीक है। जबकि ये थोड़ा टफ हो जाता है, तो इसको मैं आपको नहीं कराऊंगा, लेकिन इसका नोट्स आपको प्रोवाइड कर दूंगा, PDF आप डाउनलोड कर लेना, ठीक है। मैं इसको समझाऊंगा, आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आ जाएगा। और ये एक ऐसा मेथड है, एलिमिनेशन मेथड, आप कहीं पर भी किसी भी इक्वेशन के लिए यूज़ कर लिए इन तीनों के लिए, ठीक है, वो आपको वही आंसर देगा जो आपकी मैट्रिक्स से निकलेगा। लेकिन मैट्रिक्स बहुत टफ है, आपका टाइम कंज्यूमिंग है, यहाँ पे रॉ ऑपरेशन चलते हैं इसलिए, ठीक है। आप खुद समझ जाओगे एक बार अगर नोट्स पढ़ोगे तो। तो हम यहाँ पे प्रोसीजर से स्टार्ट करते हैं, देन आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लो, है ना। तो अब हमने यहाँ पर जो है एक क्वेश्चन ले लिया है, इस क्वेश्चन को हमें सॉल्व आउट करना है और इस क्वेश्चन में हमें ये बोला जा रहा है कि आपके पास साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशन गिवन है वन टू थ्री, ओके, जिनको हमें सॉल्व आउट करना है एलिमिनेशन मेथड के द्वारा।
और ये क्वेश्चन आपका जो है 2015 में आ चुका है। अच्छा, अगर आपका यहाँ पे एलिमिनेशन मेथड ना लिखा होता कि आप सॉल्व कीजिए एलिमिनेशन मेथड से, तो यहाँ पे आपका ये भी लिखा हो सकता है कि आप डायरेक्ट मेथड से इसे सॉल्व आउट कीजिए इनडायरेक्ट मेथड से, ठीक है। तो आपको मैंने बता दिया डायरेक्ट मेथड इनडायरेक्ट मेथड आपके कौन कौन से हैं। अब आपको जो भी अच्छा लगता है मेथड उससे आप निकाल लीजिए अपने क्वेश्चन को, लेकिन हम किसके निकालने हैं अभी, एलिमिनेशन मेथड से। एलिमिनेशन मेथड हम समझते हैं यहाँ पे होता क्या है, इसका वर्किंग प्रोसीजर समझेंगे इसी के साथ साथ। ओके, सो इस क्वेश्चन को ध्यान से समझना। जैसे कि देखिए अब यहाँ पे हमें फर्स्ट इक्वेशन दे रखी है। फर्स्ट इक्वेशन हमारी क्या है भाई, फर्स्ट, देन सेकंड इक्वेशन है हमारी, देन आपकी थर्ड इक्वेशन, ठीक है। हमें तीन इक्वेशन दे रखी हैं साइमल्टेनियसली। अब इनको हमें सॉल्व आउट करना है। So step number first, step number first में क्या होता है, हमें x को एलिमिनेट करना है सेकंड एंड थर्ड से फर्स्ट में। ओके, सेकंड थर्ड से फर्स्ट का मतलब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपका माइनस के x है और यहाँ पे आपका x है, तो ये हमें दोनों एलिमिनेट करने हैं यहाँ से। तो ऐसा कौन सा यहाँ पे हमारा वर्किंग प्रोसेस होगा जिससे कि ये एलिमिनेट हो जाए। मैं लिख भी देता हूँ यहाँ पे स्टेप नंबर फर्स्ट में, फर्स्ट। ओके, तो यानी कि हमें फर्स्ट में सेकंड से एंड थर्ड से फर्स्ट में से क्या करना है, एलिमिनेट, x को एलिमिनेट करना है। अब वो कैसे करेंगे, तो यहाँ पे हम एक टेक्निक लिखते हैं पहले, अप्लाई दी, मैं यहाँ पे फर्स्ट नंबर डाल देता हूँ इस तरीके से, ठीक है। क्यों, क्योंकि ये स्टेप का फर्स्ट स्टेप है। सो अप्लाई दी इक्वेशन सेकंड। अब सेकंड इक्वेशन हमारी क्या है, माइनस में है, तो यहाँ पे अब हम ऐसा क्या करें जिससे कि ये x एलिमिनेट हो जाए। अब देखिए ये माइनस का है, ये प्लस का है। सपोज हम देखिए अगर माइनस का है और ये आपका प्लस का है, अगर इन दोनों को हम कैंसिल कर दें तो जीरो हो जाएगा, यानी कि इस तरीके से हमारे यहाँ पे कुछ रहा नहीं। इसी प्रकार एलिमिनेट हो गया हमारा वन। इसी प्रकार ये हमें एलिमिनेट करना होगा, तो हम यहाँ पे क्या कर दें, माइनस, और यहाँ पे हम इक्वेशन क्या लिख दें, यहाँ पे लिख दें भैया फर्स्ट, ठीक है। यानी कि सेकंड से फर्स्ट इक्वेशन को हम माइनस कर रहे हैं तो हमारे पास x नहीं रह रहा है इक्वेशन में, ठीक है। सो यहाँ पे लिख देंगे सो बी गेट, बी गेट, तो हमें क्या मिल रहा है यहाँ पर, सिंपल है। चलिए अप्लाई करके देख लेते हैं। सेकंड इक्वेशन क्या है आपकी, minus three x plus three y plus z. Okay, अब इतना हो गया। अब माइनस हमें क्या करना है, यहाँ पे हम माइनस लगा देते हैं फर्स्ट इक्वेशन। फर्स्ट इक्वेशन क्या है आपकी, x minus y plus three z. Okay, अब आपकी जो सेकंड इक्वेशन थी उसके इक्वल में क्या है आपका एट, तो आप यहाँ पे एट लगा दिए। ऑपरेशन क्या लगाया हमने, माइनस, तो वहाँ पे क्या है आपका एट, यहाँ पे भी आप एट लगा लीजिए। ओहो, माइनस कर देंगे तो, तो भाई गड़बड़ हो जाएगी ना, प्लस करना होगा, प्लस। ओके, देन आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा प्लस, और यहाँ पे भी आपका क्या हो जाएगा प्लस, ठीक है, तभी तो आपके ये कैंसिल हो पाएंगे ना। ओके, हमसे एक गड़बड़ हो रही है भाई, क्या गड़बड़? ओके, हमसे देखिए गड़बड़ क्या हो रही है, यहाँ पे हमने थ्री नहीं लगाना है क्योंकि ये सेकंड इक्वेशन है, वाह, एंड थ्री बाई जेड। अब ठीक है, देन एक्स है आपका, फिर आपका minus by three z eight eight. Okay, अब ठीक लिखा है, है ना। देन इसको देखिए, अब यहाँ पे हम कैंसिल कर दें, एक्स से एक्स आपका क्या हो गया, कैंसिल हो गया, करेक्ट। अब three y and minus y, यानी एक वाई यहाँ से चला जाएगा तो आपका ये कितना बचेगा, टू वाई बचेगा। अब आपका जेड प्लस का है, ये भी प्लस का है, तो आपका ये फोर वाई हो, फोर जेड हो जाएगा, राइट। देन इक्वल में आपका ये कितना हो जाएगा सिक्सटीन। देन इसमें से आप कॉमन ले लीजिए टू, तो आपका कितना हो गया y plus two z. Then equal में आपका सिक्सटीन, जब आप इसको सॉल्व आउट करोगे आगे तो y plus two z equal to आपका हो जाएगा एट, क्योंकि टू से हमने इसमें डिवाइड दे दिया। तो आपकी ये नेक्स्ट इक्वेशन बन गई फोर्थ इक्वेशन। ओके, ये आपकी फोर्थ इक्वेशन बन गई, ठीक है भाई। तो याद रहे ये इक्वेशन निकालना। तो हमने अभी यहाँ पे क्या किया, केवल अभी हमने यहाँ पे फोर्थ इक्वेशन तक निकाल लिया है। अब अगला स्टेप यानी कि स्टेप नंबर फर्स्ट का ही सेकंड स्टेप यहाँ पे होगा, जो कि मैं यहाँ पे सॉल्व आउट करूँगा इसे। ओके, नाउ सेकंड स्टेप में अप्लाई, अप्लाई दी इक्वेशन थर्ड। अब थर्ड में मैं प्लस करूँ, माइनस करूँ, मल्टीप्लाई करूँ, क्या करूँ यहाँ पे, ऐसा कौन सा ऑपरेशन लगाऊँ जिससे कि मेरा ये दोनों एक्स एलिमिनेट हो जाए। तो मेरे क्या क्या है यहाँ पे थ्री एक्स है, थ्री एक्स है ना, किसका है, प्लस का है। अब यहाँ पे मैं क्या कर दूँ, माइनस थ्री इंटू फर्स्ट कर दूँ मैं, यानी कि फर्स्ट नंबर पे क्या आ रहा है मेरा एक्स आ रहा है, एलिमिनेट हो जाएगा, तो मेरा क्या बचेगा जीरो, यानी कि एक्स एलिमिनेट हो रहा है। तो मैं यहाँ पे इस ऑपरेशन को अप्लाई कर देता हूँ, माइनस थ्री, ओके माइनस, फिर यहाँ पे इक्वेशन लगाते हैं हम, देन यहाँ पे हम लिखते हैं ओके थ्री, सॉरी थ्री यहाँ पे आएगा है ना, three equation first. Okay, so we get We get, अब हमें यहाँ पे क्या मिलेगा ये भी देख लेते हैं। तो चलिए भाई थर्ड इक्वेशन लिखते हैं। यहाँ पे क्या है आपकी three x plus y minus z, okay minus z, then आपका ये वाली इक्वेशन है एक्स, देन हम माइनस कर रहे हैं तो थ्री एक्स हो जाएगा ये, देन माइनस के थ्री वाई हो जाएगा ये, सॉरी प्लस के थ्री वाई हो जाएगा ये, ठीक है, क्योंकि ये माइनस का है, क्योंकि हम माइनस ऑपरेशन लगा रहे हैं इसलिए प्लस का हो गया, देन ये माइनस का हो जाएगा क्योंकि ये प्लस का है इसलिए, ठीक है। सो आपका थ्री है तो आपका ये कितना हो जाएगा nine, nine z, okay. Now equal में अब थ्री वाई के इक्वल में क्या है आपका टू, तो यहाँ पे आप टू लगा लीजिए, देन माइनस, माइनस कर रहे हैं ना, यस, यहाँ पे क्या है आपका एट, तो आठ तीन चौबीस, यहाँ पे आप ट्वेंटी फोर लिख लीजिए, ठीक है भाई। सो इतना हो गया। अब इसका सॉल्यूशन निकाल लेते हैं। देखिए ये इससे कैंसिल हो गया, बाई बाई आपका प्लस का है तो आपका फोर बाई हो गया, देन माइनस जेड माइनस यानी कि ये माइनस के टेन जेड हो गया, इक्वल में आपका ट्वेंटी टू हो गया। अब इतना होने के बाद यहाँ से आप टू कॉमन ले लीजिए, तो आपका टू बाई माइनस, ओहो यहाँ पे हो जाएगा फाइव, फाइव होने के बाद ओके जेड, देन इक्वल में इतना ट्वेंटी टू, देन आपका टू बाई माइनस की फाइव जेड इक्वल में आपका ये कितना हो जाएगा इलेवन, राइट। लेकिन किसका माइनस का, एक सेकेंड एक सेकेंड, ओके ये माइनस का आएगा है ना, minus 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 minus, okay two से हमने उसमें डिवाइड दिया तो इलेवन, ठीक है। अब ये हमारी एक और नेक्स्ट इक्वेशन बन गई, ये हमारी बन गई सिक्स, फिफ्थ इक्वेशन, सॉरी, ठीक है, फिफ्थ इक्वेशन। हाँ जी, तो यहाँ तक आके समझ में है। चलिए अब आगे की तरफ हम और सॉल्व आउट करते हैं। अब हमारा सेकंड स्टेप आएगा इसमें, ठीक है, स्टेप नंबर टू। ओके नाउ मैं इसे इस तरीके से कर देता हूँ, स्टेप नंबर टू। अब स्टेप नंबर टू में क्या करना होगा, मैं हमें बाई को एलिमिनेट करना होगा, ठीक है। Eliminate, eliminate y from equation, equation number fifth in, ये फिफ्थ इक्वेशन है आपकी, उसमें से आपकी न्यू इक्वेशन एक और क्या आई थी सिक्स, सॉरी फोर्थ, तो इक्वेशन फोर्थ, ठीक है, फोर्थ में से, सॉरी फिफ्थ में से फोर्थ को हमें क्या करना है, एलिमिनेट करना है। सो वी गेट, तो हम यहाँ पे अब क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे, ठीक है, अप्लाई ऑपरेशन अप्लाई कर दें, अप्लाई इक्वेशन, इक्वेशन कौन सी हमारी, फिफ्थ। अब यहाँ पे देखिए हमें बाई को एलिमिनेट करना है तो टू बाई लिखा है यहाँ पे और यहाँ पे आपका बाई लिखा है, तो हम कैसा ऑपरेशन लगाएं, टू बाई है यानी कि हम इसमें टू से मल्टीप्लाई दे दें, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं क्या करके, लेकिन माइनस करके, है ना, ओके, माइनस टू इक्वेशन, मैं यहाँ पे इस तरीके से कर देता हूँ, इक्वेशन कौन सा है आपका, fourth. Okay, so we get, we get, तो हमें यहाँ पे क्या मिलेगा अब ये समझते हैं यहाँ पे, राइट। ओके, सो हमारी इक्वेशन क्या है पहली वाली, two by two by minus five Z. अब हम क्या कर रहे हैं, माइनस कर रहे हैं किसमें, इसमें, तो ये अभी आपका क्या हो गया, two by two by then plus है, माइनस कर रहे थे तो ये माइनस का हो गया, माइनस का कितना हो गया, टू जेड है, तो आपका ये कितना हो गया, four Z, four Z equal, अब इसके इक्वल में क्या है, माइनस इलेवन, तो माइनस इलेवन हम क्या कर रहे थे, माइनस कर रहे थे, ये किसका हमारा प्लस का है एट, आठ में दो से मल्टीप्लाई दे दो तो कितना हो गया आपका सोलह, ठीक है भैया। अब इतना तो आ ही गया समझ में। चलिए आगे अब इसे सॉल्व आउट कर लेते फटाफट से, इससे इसे कैंसिल कर दो, five Z and four Z आपका कितना होता है, नाइन जेड हो गया, नाइन जेड किसका, माइनस का, ओहो माइनस का नाइन जेड, सो इक्वल में आपका ये कितना कितना हो जाएगा, माइनस का ट्वेंटी सेवन, माइनस से minus cancel and Z equal to nine से इसमें डिवाइड दे दो तो कितना आ गया थ्री। तो भैया हमारी जेड की वैल्यू तो निकल आई, जेड की वैल्यू तो निकल आई, ठीक है। तो इक्वेशन ही बोलेंगे इसे भी हम, तो ये हमारी सिक्स इक्वेशन हो गई। तो हमने जेड की वैल्यू निकाल ली। अब हमारा स्टेप नंबर इसमें थर्ड आएगा, जिसमें हम सब्सटीट्यूशन करेंगे किसके लिए, एक्स एंड वाई को फाइंड आउट करने के लिए। Now step number third, step number third, now apply the substitution to obtain the x and y, ठीक है, x and y। सो यहाँ पे अब हमें x and y को अगर चाहिए तो सबसे पहला जो सब्स्टिट्यूशन होगा फ्रॉम इक्वेशन किस में से, फोर्थ में से, ठीक है। तो फोर्थ इक्वेशन ले लें, यहाँ पे आपकी फोर्थ इक्वेशन क्या है, okay, from from equation fourth, fourth ये है, हाँ भाई फोर्थ ये। सो we get, चलिए मैं इस तरीके से लिख लेता हूँ, इक्वेशन में से करेंगे तो हमारा क्या आएगा, तो हमारी इक्वेशन क्या है यहाँ पे, y plus two z equal to eight, ठीक है। अब एट लगा लिया, ठीक है भाई। अब इसमें हम क्या सब्सटीट्यूट कर दें, हमारे पास z की वैल्यू निकली है थ्री, तो यहाँ पे y प्लस टू इंटू में आपका थ्री इक्वल में आपका एट, ये आपका मल्टीप्लाई करने पर कितना हो जाएगा सिक्स, सिक्स को आप माइनस कर देंगे टू में से, तो y की वैल्यू कितनी निकलाई आपकी, ये निकला है भैया टू। ओके, तो ये आपकी कौन सी इक्वेशन निकलाई, सेवन, सेवन, ठीक है, यानी कि आपने z की वैल्यू भी निकाल ली। अब रह गया x की वैल्यू, चलो उसको भी निकाल लेते हैं। अब इसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे यहाँ पे, फ्रॉम आपकी first equation x minus y, ठीक है, इक्वेशन लिख लेता हूँ मैं पहले, equation first. So we get, हमारी इक्वेशन क्या है, x minus y, x minus y then आपका प्लस थ्री जेड इक्वल में है आपका एट, यही है भाई, है ना। अब हमारे पास यहाँ पे y एंड z दोनों वैल्यू अवेलेबल है, तो चलिए यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर देते हैं। X माइनस वाई की वैल्यू कितनी है आपकी टू, देन आपका प्लस देन z की वैल्यू कितनी है आपकी थ्री इंटू थ्री यानी कि आपका नाइन इक्वल में आपका एट। अब माइनस टू को उधर ले जाइए तो आपका टेन हो जाएगा, यानी कि, और फिर नाइन को भी उधर ले जाइए तो आपका वन हो जाएगा, यानी कि x इक्वल टू वन। लो भैया ये भी आपकी निकल आई, ठीक है, इसे बोलेंगे एट्थ। ओके, सो हमने यहाँ पे x y z की वैल्यू निकाल ली, ठीक है, यही हमारा सॉल्यूशन है लीनियर इक्वेशन का। सो x इक्वल टू कितना आ रहा है आपका final answer one, and y equal to कितना आ रहा है आपका two, and z equal to कितना आ रहा है आपका थ्री। वाह, ऑर्डर तो बढ़िया है भैया, वन टू थ्री इंक्रीमेंट में है, तो ये आपके आंसर निकला है, ठीक है भैया। तो यही आपके फाइनल सॉल्यूशन है इसके।
तो कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं होगी। आई होप आपको पसंद आया होगा वीडियो में जो भी मैंने समझाया है, है ना। सो चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नए lecture के साथ, जिसमें हम गॉस जॉर्डन या गॉस सीडल मेथड कुछ ना कुछ तो करेंगे। तब तक के लिए thanks for watching and happy learning. Jay Hind, Jay Bharat.